So hello students, last lecture के अंदर हमारा जो टॉपिक चल रहा था रैखिक पुनरावर्ती संबंध के सॉल्यूशन के ऊपर, तो उसका फर्स्ट टाइप है वो हमने पढ़ लिया था कि कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन है वो हम कैसे फाइंड आउट करते हैं किसी रैखिक पुनरावर्ती संबंध का। आज के इस लेक्चर के अंदर हम है वो इसका पर्टिकुलर सॉल्यूशन है वो कैसे फाइंड आउट करते हैं उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे वही वाली चीज़ मैंने स्टैंडर्ड इक्वेशन लिख दी है पुनरावर्ती संबंध की। तो यहाँ पे हम पर्टिकुलर सॉल्यूशन है वो किसी इक्वेशन का कब फाइंड आउट करेंगे, जब आपके पास एफ आर की जो वैल्यू है वो नॉट इक्वल टू जीरो है। नॉट इक्वल टू जीरो का मतलब आपके पास जो फंक्शन जो भी दिया गया रहेगा ना उसके इक्वल में आर का कोई टर्म दिया गया रहेगा, वो जीरो के इक्वल नहीं होगा, है ना। ये है वो जीरो के इक्वल नहीं होगी, कोई आर की कोई फंक्शन है, आर की कोई टर्म दी गई रहेगी, देन उस स्थिति में हम उसका पर्टिकुलर सॉल्यूशन है वो फाइंड आउट करेंगे। एग्जाम्पल के रूप में मैंने यहाँ पे जैसे लिख रखा है, जैसे ये आपके पास two A R minus A R minus one A एक कोटि का है, वो समीकरण दे रखा है और इसके इक्वल के अंदर मैंने कोई फंक्शन ले रखा है, तो इसका मतलब ये नॉट इक्वल टू जीरो है, देन इसका हम पर्टिकुलर सॉल्यूशन है वो फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे जैसे हमने है वो कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन के अंदर देखा था कि तीन केस हमारे पास निकल के आए थे, ठीक है। सिमिलर केस के अंदर यहाँ पे भी हमारे पास है वो तीन ही केस है वो निकल के आएंगे। अब केस किस हिसाब से हमारे पास निकल के आ सकते हैं, जैसे फर्स्ट केस की हम बात करें कि आपके पास जो फंक्शन है एफ आर, इसके अंदर जो इक्वल के अंदर ये जो फंक्शन बन रहा है ना, ये कोई आर में एम कोटि का कोई बहुपद आपके पास देखने को मिल जाए। कहने का मतलब है इक्वल के अंदर है वो आपके पास है वो कोई पॉलिनोमियल इक्वेशन है वो देखने को मिल जाए। इस टाइप की आपके पास कोई पॉलिनोमियल इक्वेशन दिख रही है, दो घात की देख रहे हैं हम यहाँ पे, जैसे मैंने स्टैंडर्ड रूप में एम घात की लिख रखी है, एम कोटि की लिख रखी है ना, तो यहाँ पे इस टाइप की कोई इक्वेशन देखने को मिल जाए ना, देन हम उस स्थिति में केस फर्स्ट है वो अप्लाई करते हैं। अब साथ में यहाँ पे मैंने एक कंडीशन भी लिख रखी है कि एक तो वह एम कोटि का बहुपद होना चाहिए, दूसरा ही हम यह चेक करेंगे जब हमारे पास इक्वेशन निकल आएगी ना तो हमें पता है सॉल्यूशन में हम उसकी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन है वो लिखते हैं। करेक्टरिस्टिक इक्वेशन से हमारे पास अल्फा के रूट्स आते हैं, मतलब इक्वेशन के रूट हमारे पास आते हैं। यदि वो रूट मतलब कि करेक्टरिस्टिक इक्वेशन के अंदर रूट है उनमें से एक रूट वन आ जाए, एक रूट वन आ जाए, तो वो वाली कंडीशन भी हम इस स्थिति के अंदर चेक करते हैं। अब वो क्यों चेक करते हैं वो मैं यहाँ पे आपको आगे इसके जो स्टैंडर्ड रूप लिखेंगे उसमें बताऊंगा। जैसे देन हमारे पास इस टाइप की इक्वेशन आ गई तो उस स्थिति में हम केस वन है वो अप्लाई करते हैं। अब केस वन के अंदर जो आपके पास है पर्टिकुलर सॉल्यूशन है वो क्या लिखा जाएगा, वो लिखा जाएगा यहाँ पे ए जीरो आर की power M plus A one R की पावर एम माइनस वन, और सिमिलर केस के अंदर जैसे मैंने स्टैंडर्ड लिख रखा है फॉर्म, और मल्टीप्लाई में आपको लिखना पड़ेगा आर की पावर एन। यहाँ पे आपको पता है ए जीरो ए वन ये सारी की सारी कांस्टेंट राशियाँ होती है, और आर हमारे पास है जो वैल्यू आर है, आर तो आर ही रखते हैं हम यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे जो अननोन राशि है वो एक तो हमारे पास एम है और एक हमारे पास यहाँ पे एन है। एम और एन है वो दो है, वो अननोन वैल्यूज है। अब ये आर और एम, एन और एम होते क्या है, तो मैंने यहाँ पे लिख रखा है, जो एम है वो होता है आपके पास इक्वेशन में आर की मैक्सिमम पावर। जैसे हमारे पास ये इक्वेशन है, इसके अंदर जिसका पर्टिकुलर Solution हमें निकालना है, तो इसके अंदर आर की मैक्सिमम पावर आपको क्या दिख रही है, टू दिख रही है, तो उस स्थिति में एम की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी, ठीक है। और बात करते हैं एन की, तो एन क्या है यहाँ पे, वो वन वाली बात अब यहाँ पे आएगी कि एन है वो वो चीज़ है कि करेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालने के बाद है, जो करेक्टरिस्टिक इक्वेशन हमने लिखी है तो उसमें हमारे पास हमें पता है उससे हम रूट निकालते हैं, उस रूट के अंदर हमारे पास जो वन है वो कितनी बार रिपीट हुआ है, मतलब कितनी बार आया है। जैसे हमने अल्फा की वैल्यू निकाली, अल्फा की वैल्यू मेरे पास आई वन टू, ठीक है। Then यहाँ पे हमारे पास दिख रहा है कि वन है वो कितनी बार आ रहा है, तो वन वन बार ही आ रहा है। एक कंडीशन हम ले लेते हैं जैसे वन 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 टू, इस टाइप के हमारे पास है वो करेक्टरिस्टिक रूट्स निकल के आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वन कितनी बार रिपीट हो रहा है, तो वन टू थ्री, यहाँ पे तीन बार रिपीट हो रहा है वन, तो उस स्थिति में एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री। और कई बार हमारे पास जैसे अल्फा के मान टू थ्री इस टाइप के आएँगे, तो यहाँ पे तो वन है ही नहीं है, तो उस स्थिति में एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। मैक्सिमम पॉसिबिलिटी आपके पास जीरो वाली आएगी, देख लेना आप क्वेश्चंस के अंदर, ठीक है। तो इस हिसाब से आपके पास फर्स्ट वाला केस है वो निकल के आता है। अब बात करते हैं हम हमारे सेकंड वाले केस की। सेकंड वाले केस के अंदर क्या होगा, हमारे पास जो एफ आर है, फंक्शन है, फंक्शन इस टाइप से हमारे पास देखने को मिलेगा। कैसे, मतलब कि ये एफ आर है, मैं इक्वल वाले पार्ट की बात कर रहा हूँ, है ना, इस वाले पार्ट की बात नहीं कर रहा मैं, इक्वल वाला पार्ट, ये जो हमारे पास ये पार्ट है ना, ये पार्ट, इसकी बात कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे ये किस टाइप का निकलेगा, ये आपके पास निकलेगा सेम है फर्स्ट वाला, ये फर्स्ट वाले के फॉर्म के अंदर देखने को मिलेगा एक तो ऐसा, और then यहाँ पे मल्टीप्लाई में आपके पास है वो कोई कांस्टेंट की पावर are देखने को मिलेगी ये सेकंड वाले केस में। जैसे मैंने एग्जांपल लिख रखा है, यहाँ पे आपको दिख रहा है कांस्टेंट की पावर are देखने को मिल रही है और साथ में कोई आर में समीकरण भी देखने को मिल रहा है। तो ये देखो ये वाली चीज़ है वही सेकंड वाले केस को फुलफिल कर रहा है, ये एग्जाम्पल है ना, कांस्टेंट की पावर are और इंटू में आर की कोई टर्म। तो उस स्थिति के अंदर हम इसका पर्टिकुलर जो Solution है वो कैसे लिखते हैं, तो वो A R is equal to हम लिखेंगे, आ, वही वाली चीज़ same to same A R लिखना है और ये, ये वाली जो इक्वेशन हमने लिखी है वो कि वो यहाँ पे लिख देनी है और मल्टीप्लाई में वही आर की पावर एन लिख देना है। बस इस वाले Solution के साथ हमें ए की पावर are और एक्स्ट्रा लिख देनी है और कुछ नहीं करना इसके अंदर। अब यहाँ पे देखो आपके जो एन है वो चेंज हो जाएगा, एन है वो केवल इसके अंदर ही ये स्टैंडर्ड रूप होता है कि वन कितनी बार रिपीट हुआ है, लेकिन इसके अंदर एन है वो चेंज होगा, जबकि एम सारी इक्वेशन में सेम रहता है, एम है वो सारी इक्वेशन में सेम रहता है, आर की जो मैक्सिमम पावर होती है वो एम होता है। अब एन क्या होगा इस वाले सेकंड केस के लिए कि जो आपके पास जो ए की पावर are मतलब कांस्टेंट की पावर जो ये आर है, इसकी बात कर रहा हूँ, टू की पावर are like है ना एग्जाम्पल के रूप में, तो उसमें जो ए है, ये ए है वो हम जब करेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालेंगे ना हमारी क्वेश्चन की, उसके अंदर जो क्या ए है वो आर है, पहले तो ये चेक करेंगे, यानी ए मतलब टू आ गया है यहाँ पे, और अल्फा के अंदर हमारे पास जो हम रूट निकाल रहे हैं वो भी हमारे पास टू कोमा थ्री आ गया। तो सबसे पहले तो चेक करेंगे क्या हम रूट निकाले जो उसमें ए आ रहा है क्या, तो हमारे पास दिख रहा है हाँ ए आ रहा है। देन हम चेक करेंगे कि वो ए आ रहा है तो वो कितनी बार आ रहा है, तो कितनी बार आ रहा है, तो एक बार ही आ रहा है, तो एक बार आ रहा है तो उस स्थिति में एन की वैल्यू क्या हो जाएगी वन। यदि हम जो भी हमारे पास ए दिया गया रहेगा ना वो करेक्टरिस्टिक इक्वेशन के रूट निकालने के बाद कितनी बार आ रहा है वो चीज़ चेक करते हैं। यदि यहाँ पे ये आ रहा है थ्री और थ्री आ रहा है तो आ ही नहीं रहा है, तो इसका मतलब हमारे पास एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी, ठीक है। ये आपके पास सेकंड वाला केस हुआ। थर्ड वाले केस के अंदर हम क्या करते हैं, यहाँ पे आपके पास जो फंक्शन है जो एफ आर है वो इस टाइप का दिया गया रहेगा, कांस्टेंट की पावर are, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे केवल आपको ये दिया गया रहेगा टू की पावर are they they, four की पावर are दे दे, इस टाइप का आपके पास कांस्टेंट की पावर are दिया गया रहेगा। देन इसका सॉल्यूशन हम कैसे लिखेंगे, पर्टिकुलर सॉल्यूशन वो लिखेंगे A R is equal to K, कोई कांस्टेंट है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे इस ए की पावर are को और इंटू में लिख देंगे आर की पावर एन, बस ये चीज़, ये थर्ड वाला केस हो गया। अब हम क्या करेंगे, इन तीनों केसों पे आधारित है वो एक एक एग्जाम्पल देखेंगे जिससे आपका ये पूरा कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। तो चलते हैं अब हम। सो स्टूडेंट्स, हमारे पास ये एक रेखिक पुनरावर्ती संबंध दे रखा है और इसका हमें सॉल्यूशन है वो फाइंड आउट करना है। अब सॉल्यूशन देखो कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो देख के ही हमें पता चल रहा है कि ये हमारे फर्स्ट वाला केस है, क्योंकि यहाँ पे एक पॉलिनोमियल इक्वेशन बन रही है, ठीक है। फर्स्ट वाले केस में हमें बस यही तो देखना होता है। तो इसके सॉल्यूशन पे हम चले तो सबसे पहले तो हमें इसका, मैंने बोला था जब भी हम रेखा रेखिक पुनरावर्ती संबंध की बात करते हैं तो वहाँ पे हमें वो दो केस के अंदर जो फर्स्ट वाला केस है कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन वो तो हर एक इक्वेशन का निकलेगा ही निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसका कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन निकालेंगे। उसके लिए हम थोड़ा सा इसको है ना अल्फा में चेंज करते हैं, इस वाली टर्म को अल्फा की पावर में चेंज करते हैं। तो ए आर को हम लिखते हैं यहाँ पे अल्फा की power R, similarly five into ये हो गया आपके पास अल्फा की पावर आर माइनस वन हो गया यहाँ पे, और ये हो गया आपके पास सिक्स इंटू अल्फा की पावर आर माइनस टू हो गया और इक्वल टू जीरो लेके चलना है, ठीक है। इसका जब हमें कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन निकालना है तो डेट इज इम्प्लाइज. अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें वो देखना है कि मैक्सिमम जो आर में से है वो क्या चीज़ घट रही है, वही वाली चीज़ है वो अल्फा की पावर लेके जानी है हमें। तो अल्फा की पावर क्या है आर माइनस टू, इसको जीरो के इक्वल रखो, देन are की वैल्यू हमारे पास क्या निकल के आती है, टू निकल के आती है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका मतलब हमें यहाँ पे पूरी इक्वेशन में आर की वैल्यू टू रखनी है। आपको केवल लास्ट वाली टर्म यहाँ पे चेक करनी होती है, उसकी पावर को जीरो के इक्वल रखो और जो भी वैल्यू आई वो पूरी इक्वेशन में पुट कर दो। तो अल्फा की पावर टू हो गया, सिमिलरली फाइव पे अल्फा हो गया, प्लस सिक्स इंटू अल्फा की पावर जीरो की वैल्यू वन होती है, तो यहाँ पे मैं वन ही लिख देता हूँ, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा सॉल्यूशन निकाल लेते हैं। तो ये आपके पास करेक्टरिस्टिक इक्वेशन बन गई, तो इसके हम रूट निकालते हैं, तो इसको मैं three alpha plus two alpha लिख देता हूँ, plus six equal to zero.
देन ये हो गया आपके पास अल्फ़ा प्लस थ्री हो गया। सिमिलरली यहाँ से मैंने टू कॉमन ले लिया तो ये अल्फ़ा प्लस थ्री हो गया, ठीक है। टुकड़े किया, कुछ नहीं किया। यहाँ पूरे में से मेरे पास अल्फ़ा प्लस थ्री कॉमन आ रहा है और सिमिलरली यहाँ पे अल्फ़ा प्लस टू बन गया हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास अल्फ़ा वन की वैल्यू तो जैसे माइनस टू लिख देते हैं और अल्फ़ा टू की वैल्यू में माइनस थ्री लिख देते हैं। एक बार इसको जीरो के बराबर रखेंगे, एक बार इसको जीरो के बराबर रखेंगे। तो यहाँ से हमारे पास जो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, जो कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन आएगा वो हमारे पास क्या आएगा, सी वन क्या होता है, ये फर्स्ट वाला केस है कि जब दोनों रूट है वो डिफरेंट होते हैं, तो दोनों रूट डिफरेंट होते हैं तो उसमें होता है सी वन अल्फ़ा की पावर are, तो अल्फ़ा है हमारे पास माइनस टू की power r plus C two alpha two की पावर are, तो माइनस थ्री की पावर are. इसको एक बार इक्वेशन नंबर वन यहाँ पे हम दे देते हैं। तो हमारे पास कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन हमारे पास निकल के आ गया। अब हम निकालेंगे इसका पर्टिकुलर सॉल्यूशन। अब देखो पर्टिकुलर सॉल्यूशन का कॉन्सेप्ट देखो बहुत अच्छा है, कैसे निकालते हैं। तो यहाँ पे अब हम निकालेंगे पर्टिकुलर सॉल्यूशन। अब पर्टिकुलर सॉल्यूशन हमने फर्स्ट केस के लिए क्या पढ़ा था, हमारे पास फर्स्ट केस के लिए क्या आया था, ए जीरो आर की power m plus a one r की power m minus one plus a two r की पावर एम माइनस टू, इस टाइप से आया था और मल्टीप्लाई में था आर की पावर एन, ठीक है, ये वाली चीज़ थी। नेक्स्ट यहाँ पे हम पर्टिकुलर सॉल्यूशन लिख रहे हैं तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, इसको ए आर के इक्वली लिखेंगे हम, ठीक है, पर्टिकुलर सॉल्यूशन पूरा का पूरा। तो A R is equal to हमारे पास क्या आया, ए जीरो आर की पावर एम। एम हम बात करते हैं कि आर की जो मैक्सिमम पावर है, तो आर की मैक्सिमम पावर हमारे पास टू है इक्वेशन के अंदर टू है, तो वो टू है वो यहाँ पे हम पुट कर देते हैं। तो आर की power two plus a one r की पावर वन हो गया और प्लस में ए टू और आर की power two minus two zero यानी वन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ गया। देन इसके मल्टीप्लाई में क्या है, आर की पावर एन। अब एन क्या होता है कि हमने जो रूट निकाले हैं यहाँ पे, क्या उसके अंदर वन आ रहा है, पहले तो ये चेक कर लो। तो देख लो वन नहीं आ रहा है, तो वन नहीं आ रहा है तो इसका मतलब एन की वैल्यू क्या है, जीरो। तो यहाँ पे एन की वैल्यू जीरो। तो ए आर बराबर हमारे पास क्या आ गया, A zero r square plus a one r plus में ए टू। ये देखो बड़ी इंटरेस्टिंग सी एक इक्वेशन हमारे पास निकल के आ गई। अब नेक्स्ट कंडीशन में हम क्या करेंगे, हम यहाँ से ए जीरो, ए वन और ए टू की जो ये तीनों कांस्टेंट राशियाँ है इसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, वो करेंगे हमारे पास जो इक्वेशन दी गई है ना उसकी हेल्प से। तो उसकी हेल्प से हम कैसे करते हैं, जैसे हमारे पास क्या करते हैं, ये जो इक्वेशन है ये पूरी की पूरी इसमें पुट करते हैं। तो यहाँ पे ए आर की तो वैल्यू पुट कर देंगे, लेकिन इसकी कैसे करेंगे, इसके लिए हम क्या करते हैं, इस इक्वेशन में आर को है वो रिप्लेस करते हैं आर माइनस वन से, ठीक है, आर को चेंज करते हैं आर माइनस वन से। देन हमारे पास ए आर माइनस वन क्या आएगा, a naught R minus one का whole square plus A one R minus one plus में ए टू। कुछ नहीं करना, आर को आर माइनस वन से रिप्लेस करना है। सिमिलरली are को मैं आर माइनस टू से भी रिप्लेस करूंगा, क्योंकि यहाँ पे मेरे पास आर माइनस टू भी तो दे रखा है ना इस इक्वेशन के अंदर। तो यहाँ पे ये चेंज हो जाता है A R minus two is equal to A zero R minus two का whole square plus A one R minus two और प्लस में ए ऑफ टू। ये इक्वेशन नंबर आप है, इस वाली इक्वेशन को वन दे दो, इसको टू दे दो, और ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया और ये फाइव हो गया। तो now equation three four and five है वो पुट इन इक्वेशन वन, इस फर्स्ट वाली इक्वेशन में पुट कर देते सारी वैल्यू। तो इसलिए हमारे पास क्या निकल के आता है, ए आर की वैल्यू रखी तो A zero R square plus A one R plus में ए टू आ गया, ठीक है। देन फाइव से मल्टीप्लाई होती है ये वाली इक्वेशन, तो five into A zero R minus one का होल स्क्वायर हो गया। Similarly five of A one R minus one हो गया, similarly five of A two हो गया इधर, ठीक है। एंड then हमारे पास क्या है, six into A R minus two, तो सिक्स की इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो six of A zero R minus two का whole square plus six of A one R minus two and the six of A two, ठीक है। और इक्वल में हमारे पास दे रखा है यहाँ पे टू आर स्क्वायर माइनस के थ्री आर और प्लस का वन। अब नेक्स्ट कंडीशन के अंदर हम क्या करेंगे, इस पूरे को हम है वो एक सिंपल वे के अंदर लिख लेंगे। सिंपल वे का मतलब होता है जहाँ पे स्क्वायर है उसको स्क्वायर वाले फॉर्मूले से खोल लेंगे, जहाँ पे मल्टीप्लाई हो रही है चीज़ें वहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेंगे, जहाँ पे कॉमन आ रही है चीज़ें वहाँ पे कॉमन ले लेंगे। कुल मिला के हमारे पास आर स्क्वायर का एक गुणांक आएगा, आर का एक गुणांक आएगा और कांस्टेंट एक राशि आएगी। ये देखो सेम टू सेम इस वाले फॉर्म में आएगा। और फाइनल स्टेप में हम क्या कर देंगे, दोनों साइड कंपेयर कर देंगे और हमारा सॉल्यूशन निकल जाएगा। जब हम इस पूरी चीज़ को, अ, सोल्व करते हैं देन हमारे पास जो इक्वेशन निकलती है वो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख देता हूँ, ठीक है। सो इस इक्वेशन को सोल्व करने के बाद में हमारे पास जो फॉर्म है वो इस हिसाब से हमारे पास निकल के आती है, मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया। तो यहाँ पे हमारे पास देखो आर स्क्वायर का एक गुणांक आया है, आर का एक गुणांक आया है और लास्ट में एक कॉन्स्टेंट एक टर्म आई है, ठीक है। इसको सॉल्यूशन करोगे आपके पास यही वाली चीज निकल के आएगी। अब नेक्स्ट क्या करते हैं, हम दोनों साइड है वो कंपेयर कर देते हैं। तो कंपेयर कर देते हैं, now compare, now on compare. Compare करने पे हमारे पास आर स्क्वायर के गुणांक है वो यहाँ पे तो है ट्वेल्व ए जीरो और इक्वल में यहाँ पे आर स्क्वायर का गुणांक क्या है टू, तो यहाँ से हमारे पास ए जीरो की वैल्यू क्या आ गई वन बाई सिक्स, ठीक है, ट्वेल्व इसके अपॉन में चला गया। सिमिलरली इस वाले चीज़ की हम कंपेयर करते हैं तो हमारे पास आता है twelve of A one minus का thirty four of A zero equal to यहाँ पे आर का गुणांक क्या है माइनस का थ्री, तो इसको सोल्व कर देते हैं हम यहाँ पे।
तो twelve of A one minus का थर्टी फोर इंटू, देखो ए जीरो की वैल्यू क्या है, वन अपॉइंट सिक्स है ना, और इक्वल में क्या है माइनस का थ्री, ठीक है। तो इसको सॉल्यूशन कर देते हैं, twelve of A one is equal to इधर माइनस का थ्री हो गया, ये माइनस उधर गया तो प्लस हो गया, और ये हो गया, जैसे इसका मैं टू से काट देता हूँ तो ये हो गया सेवनटीन अपॉन थ्री, ठीक है। नेक्स्ट लघुत्तम लेके इसको हल कर देता हूँ, तो ये हो गया आपके पास में माइनस का नाइन प्लस का सेवनटीन बाई थ्री, और ये आ गया आपके पास में एट अपॉन थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे ए वन की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, ए वन की वैल्यू आ गई मेरे पास आ eight upon twelve upon three, तो ये कट गया चार से, तो ये आ गया टू अपॉन नाइन। तो ए वन की वैल्यू आ गई आपके पास two upon nine. Similarly constant term की और कंपेयर कर देते हैं, और हमारे पास एक है यहाँ पे जो लास्ट टर्म बची है ए टू, उसकी भी वैल्यू हमारे पास निकल के आ जाती है। जब यहाँ से हम कांस्टेंट टर्म की वन से कंपेयर करते हैं ना, तो उस स्थिति के अंदर हमारे पास जो ए टू है उसकी वैल्यू निकल के आती है माइनस का वन अपॉन टू सिक्सटीन, ठीक है। तो हमारे पास अब वो फाइनली ए जीरो निकल गया, ए वन निकल गया और ए टू निकल गया। तो ये तीनों की तीनों वैल्यू है वो हम हमारी जो स्टैंडर्ड इक्वेशन निकली थी इक्वेशन थ्री उसके अंदर पुट कर देते हैं। तो इसलिए बाई इक्वेशन थ्री से, इक्वेशन थ्री से हम सारी वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे A R is equal to हमारे पास निकल के आएगा, ए जीरो की वैल्यू हमारे पास निकली थी one upon six R square, similarly A one की वैल्यू निकली थी two upon nine of R और ए टू की निकली थी माइनस का टू अपॉन सिक्सटीन, ठीक है। अब फाइनल सॉल्यूशन क्या होगा, वो होगा, एक बार इसको इक्वेशन नंबर में सिक्स दे देता हूँ। फाइनल सॉल्यूशन होगा इक्वेशन टू और इक्वेशन सिक्स का एट, ठीक है, क्योंकि ये हमारे पास एक कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन निकल गया, ये हमारे पास पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकल गया, इसलिए टोटल सॉल्यूशन, इसलिए टोटल सॉल्यूशन वो होगा आपके पास इक्वेशन टू प्लस इक्वेशन सिक्स, इन दोनों का एट। सो होपफुली आपको फर्स्ट केस पे जो आधारित जो एग्जांपल है वो इजी वे में समझ में आ गया होगा। हाँ, कैलकुलेशन थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन थोड़ा सा यदि आप प्रैक्टिस करोगे तो स्पीड बन जाएगी, तो इस हिसाब से आप इजी वे में इसको सॉल्व कर सकते हो। तो अब हम चलते हैं हमारे जो सेकंड वाला टाइप है उसमें बेस किसी अच्छे से एग्जाम्पल। सो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वाला एग्जांपल है वो हमारे पास इस टाइप से है। ये देखो सेकंड वाला हमारा जो केस है वो उसको फुलफिल कर रहा है। सेकंड वाला केस हमारे पास क्या था कि कोई ए की पावर आर होगा और आर की कोई इक्वेशन होगी, यही वाला था हमारे पास। तो यहाँ पे हमारे पास कांस्टेंट की पावर आर दे रखी है और साथ में एक टर्म आर की भी दे रखी है, तो सेकंड वाला केस यहाँ पे फुलफिल हो रहा है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन हम करते हैं। तो वही वाली चीज़ सबसे पहले तो हमें है वो इसका कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा। तो इसको अल्फा की पावर में लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, सिक्स अल्फा की power R minus one plus का नाइन अल्फा की पावर आर माइनस टू और इक्वल टू जीरो लेके चलता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने बोला था जो लास्ट वाली जो टर्म होती है ना आर माइनस मतलब कि अल्फा की पावर, उसको जीरो के इक्वल रखो और देन आर की वैल्यू जो भी आई ना वो पूरी इक्वेशन में पुट कर दो। तो यहाँ पे आर की वैल्यू टू ही आएगी, तो यहाँ पे पुट कर देता हूँ मैं माइनस सिक्स ऑफ अल्फा और प्लस में नाइन लिख देता हूँ कि अल्फा की पावर जीरो वन हो गया। अब इसके सिंपली रूट हम निकाल लेते हैं, तो अल्फा स्क्वायर माइनस का ये हो गया आपके पास थ्री अल्फा और ये हो गया थ्री अल्फ़ा, ठीक है, इसका नाइन के टुकड़े यही हो गए। देन यहाँ से अल्फ़ा कॉमन आ रहा है तो अल्फ़ा माइनस थ्री हो गया, सिमिलरली माइनस का थ्री कॉमन आ रहा है तो अल्फ़ा माइनस थ्री हो गया, इक्वल टू जीरो। यहाँ पे अल्फ़ा माइनस थ्री और अल्फ़ा माइनस थ्री दो रूट निकल रहे हैं और यहाँ से हमारे पास अल्फ़ा वन बराबर थ्री आ गया, सिमिलरली अल्फ़ा टू बराबर थ्री आ गया। और हमें पता है कोई भी आपके पास करेक्टरिस्टिक इक्वेशन के अंदर रूट सेम आ रहे हैं तो उसका कॉम्प्लीमेंट्री Solution है वो हमारे पास क्या निकल के आता है, C one plus C two of R alpha की पावर आर, अल्फ़ा क्या है थ्री, थ्री की पावर आर. ये इक्वेशन नंबर आप है वो टू दे दो और इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो, क्योंकि हमारे काम में आने वाली है, हमें पता ही है। सो नेक्स्ट स्टेप के अंदर हमारे पास जैसे कॉम्प्लीमेंट्री Solution आ गया, पर्टिकुलर Solution की बात करेंगे तो पर्टिकुलर Solution, इसलिए पर्टिकुलर Solution वो हमें पता है ए आर इक्वल टू क्या होता है हमारे पास, मतलब कि स्टैंडर्ड फॉर्म हमारे पास क्या थी, ए आर वो थी हमारे पास ए की पावर आर इंटू में ए जीरो आर की power M plus A one R की power M minus one plus A two, इस टाइप से थी और इंटू में आर की पावर एन हुआ करती थी, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं हमारी क्या निकल के आती है स्टैंडर्ड इक्वेशन, ए की पावर आर यानी कांस्टेंट की पावर आर वाली जो टर्म है वो लिख दो, ए जीरो इंटू आर की पावर एम, एम तो वही वाली चीज़ है जो आर की जो पावर रहेगी ना वही, तो आर की मैक्सिमम पावर इधर कितनी है वन ही है, तो यहाँ पे आर की पावर वन लिख दी, प्लस यहाँ पे A one, one minus one zero हो गया तो ए वन तक ही आएगा, है ना, इंटू में आर की पावर एन। अब एन मैंने यहाँ पे क्या बोला था कि आपके पास जो ए है, ए हमारे पास क्या है यहाँ पे टू, क्या है टू, ये जो टू है सबसे पहले तो चेक करो कि रूट निकाला है तो क्या टू आया है क्या, नहीं आया। यदि यहाँ पे टू आता तो वो कितनी बार आया, वो यहाँ पे हम पावर लिखते हैं ना, एन की वैल्यू लिखते हो, लेकिन यहाँ पे तो टू आया ही नहीं है, तो इसका मतलब एन की वैल्यू हमारे पास क्या है जीरो है इस वाली इक्वेशन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या हो गई जीरो, तो यहाँ पे क्या हो गया हमारे पास A R is equal to two की power R A zero R plus में ए ऑफ वन, ये इक्वेशन आ गई, इसको इक्वेशन नंबर थ्री हम यहाँ पे दे देते हैं। अब नेक्स्ट हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारे पास है वो इसका यहाँ पे जो कांस्टेंट वैल्यूज है ए जीरो ए वन है वो निकालना पड़ेगा। अब देखो कई क्वेश्चनों के अंदर तो आपको बाउंड्री कंडीशन देखने को मिल जाती है तो वो अप्लाई करके डायरेक्ट आप निकाल सकते हो, लेकिन जब बाउंड्री कंडीशन दी हुई होती है ना तो आप अपनी इक्वेशन जो दी हुई रहती है ना उसकी हेल्प से निकालोगे। अब वही वाली चीज़ जो हमने अभी फर्स्ट बार किया था, क्या किया था यहाँ पे कि जैसे ए आर निकल गया तो यहाँ से मैं ए आर माइनस वन लिखता हूँ, तो ए आर माइनस वन मतलब आर को आर माइनस वन से रिप्लेस कर दिया तो टू की power R minus one A zero R minus one और प्लस में ए वन हो गया, इसको इक्वेशन नंबर फोर दे देते हैं। Similarly A R minus two भी लिख देता हूँ, यानी आर को टू से आर माइनस टू से रिप्लेस कर दिया है ना, तो A zero R minus two और प्लस में ए वन, ये इक्वेशन नंबर आपके पास फाइव हो गए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इक्वेशन थ्री फोर और फाइव को इक्वेशन वन में पुट कर देना है। तो now put equation three four and five in equation one, तो हमारे पास क्या आएगा, ए आर की वैल्यू में लिखता हूँ टू की power R इंटू में मल्टीप्लाई कर देता हूँ मैं साथ में ए ज़ीरो आर माइनस का ए ज़ीरो और प्लस का ए वन आ गया, ठीक है। सिमिलरली माइनस का सिक्स है बाहर और ए आर माइनस वन है यहाँ पे, तो ए आर माइनस वन के अंदर मल्टीप्लाई करता हूँ मैं, तो टू की power r minus one a of zero of r, ठीक है, माइनस का साइन टू की पावर आर माइनस वन और ए ऑफ जीरो हो गया यहाँ पे, ठीक है। एंड नेक्स्ट हमारे पास क्या है, प्लस का टू की power r minus one a of one, ये चीज़ यहाँ तक क्लियर। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, ए आर माइनस टू है, इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे क्या है, प्लस का नाइन और ए आर माइनस टू की वैल्यू क्या है, ये मल्टीप्लाई करते हैं अंदर अपन, तो टू की power r minus two of a zero into r हो गया एंड माइनस का साइन टू की power r minus two into two और ए ऑफ जीरो हो गया, प्लस में टू की पावर आर माइनस टू और ए ऑफ वन हो गया, ठीक है। और इक्वल में हमारे पास क्या दे रखा है, आर इंटू टू की पावर आर, ये दे रखा है। अब देखो नॉर्मली कुछ नहीं करना, इसको थोड़ा सा सोल्व करना है और दोनों साइड कंपेयर करके आपको वैल्यू निकालनी है ए जीरो और ए वन की। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम इसकी भी अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, तो यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, ए जीरो टू की power r into r minus का टू की power r a zero plus में टू की power r a of one, minus six के अंदर मल्टीप्लाई कर दूँ तो माइनस सिक्स इंटू टू की पावर आर माइनस वन। यहाँ से देखो मैं केवल इसको टू की पावर are में चेंज करूँ इसको, है ना, तो यहाँ से आर की पावर माइनस वन है तो टू की पावर माइनस वन है तो अपॉन में टू लिख दूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। और साथ में क्या है, ए जीरो ऑफ आर माइनस का साइन, ये सिक्स है, ये माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, और ये वापस यहाँ पे टू लिख देता हूँ, इसको टू की पावर आर लिख देता हूँ, ए ऑफ जीरो, ठीक है। एंड प्लस यहाँ पे माइनस सिक्स इंटू टू की पावर आर और अपॉन में टू लिख देता हूँ ए ऑफ वन, यहाँ तक क्लियर। नेक्स्ट नाइन के अंदर मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो नाइन इंटू टू की पावर आर और अपॉन में क्या लिख दूँ मैं, टू की पावर टू यानी फोर हो गया यहाँ पे, ठीक है, ए जीरो और आर और माइनस का साइन टू की पावर आर और नाइन है ये बाहर और अपॉन में वही वाली चीज़ फोर लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, और इंटू में यहाँ पे आपका टू दे रखा है, ए जीरो दे रखा है, ठीक है, फिर प्लस नाइन टू की पावर आर अपॉन फोर लिख देता हूँ ए ऑफ वन, ठीक है, और इक्वल में दे रखा है आर इंटू टू की पावर आर. अब इस इक्वेशन के अंदर हम क्या करेंगे, आर और टू की पावर आर है वो एक बार कॉमन ले लेंगे, देन हमारे पास एक इक्वेशन निकल के आएगी। सिमिलरली एक कांस्टेंट टर्म की हमारे पास इक्वेशन निकल के आएगी। इनको जब हम दोनों साइड से कंपेयर करेंगे, देखो हम करके देखते हैं, यहाँ से हम देखते हैं, यहाँ से जब हम ए जीरो आर और टू की पावर आर है वो जब कॉमन लेते हैं ना तो हमारे पास वैल्यू क्या आती है, यहाँ पे तो जैसे वन बच गया, देन हमारे पास नेक्स्ट क्या है, आर इंटू टू की पावर आर के अंदर पद, तो आर इंटू टू की पावर आर के अंदर पद एक ये वाली इक्वेशन है, तो यहाँ से क्या बचा, माइनस का दो तीन छः, तीन बच गया और ठीक है नेक्स्ट हमारे पास कौन सी टर्म है, यहाँ पे आर और टू की पावर are में एक ये वाली टर्म है, तो यहाँ से क्या बच गया, नाइन अपॉन फोर बच गया, ठीक है। और नेक्स्ट हमारे पास कोई टर्म यहाँ पे दे नहीं रखी है आर और टू की पावर are में, तो यहाँ पे ये और जो एक्स्ट्रा टर्म जो शेष रह गई वो यहाँ पे हम लिख देते हैं। तो क्या क्या बच गया हमारे पास में, तो टू की पावर ये यहाँ पे आर इंटू टू की पावर are हो गया, तो एक्स्ट्रा टर्म हमारे पास बच गया यहाँ पे प्लस टू की पावर आर ए वन और प्लस में ये थ्री टू की power R A zero and यहाँ पे बच गया ये थ्री टू की power R A one plus में ये बच गया आपके पास में नाइन अपॉन फोर, यहाँ से भी काट देता हूँ तो नाइन अपॉन टू ही कर देता हूँ, है ना, टू की power R A of zero plus में नाइन अपॉन फोर टू की power R A of one is equal to R two की पावर आर इंटू आर. तो यहाँ पे दोनों साइड अब हम कंपेयर करते हैं, तो यहाँ पे कंपेयर करते हैं तो उस स्थिति में हमारे पास ए जीरो की वैल्यू कुछ निकल के आएगी। तब इसको सोल्व करते हैं तो यहाँ पे लघुत्तम आ गया चार, ये हो गया four minus twelve plus nine और प्लस में सिमिलरली ये वाली टर्म हो गई, और इसको डायरेक्ट हम कंपेयर ही कर देते हैं ना, तो इक्वल टू हमारे पास क्या आ गया वन। तो इसको सोल्व किया तो ए जीरो की वैल्यू हमारे पास क्या निकल के आ गई, ये हो गई हमारे पास फोर आ गया। तो ए जीरो की वैल्यू हमारे पास यहाँ से क्या निकल के आ गई फोर। सिमिलरली जब इस वाली टर्म की आप है वो इक्वल टू कुछ है नहीं है तो जीरो से कंपेयर करोगे ना तो हमारे पास जो ए वन की वैल्यू है वो निकल के आएगी ट्वेंटी फोर। आप सॉल्यूशन करके देख सकते हो। तो फाइनल कंडीशन में हम क्या करते हैं, ए जीरो निकल गया, ए वन निकल गया, ए जीरो और ए वन है वो हम इक्वेशन नंबर आपके पास ये थ्री है इसके अंदर पुट कर देंगे तो फाइनली आपके पास जो पर्टिकुलर सॉल्यूशन है वो निकल के आ गया, पर्टिकुलर सॉल्यूशन आ गया, कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन आ गया। तो टोटल सॉल्यूशन क्या हो गया इन दोनों का एडिशन, जो हमने पहले वाले एग्जांपल में भी किया है। सो इस प्रकार से आपका ये सॉल्यूशन है वो निकल के आता है। होपफुली आपको ये वाला एग्जांपल है वो समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट हम हमारा जो टाइप थर्ड है उस पर बेस्ड जो एग्जांपल है उसकी नेक्स्ट आपके पास जो क्वेश्चन है रिकरेंस रिलेशन का वो इस प्रकार से दे रखा है।
स्टूडेंट्स की तरफ चलते
तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको दिख रहा है यहाँ पे जो केस थर्ड है वो अप्लाई हो रहा है, क्योंकि इक्वल के अंदर आपको केवल कॉन्स्टेंट की पावर are दे रखी है, है ना, और साथ में कोई आर का पद नहीं दे रखा। तो हमारे पास टाइप जो केस थर्ड है उसके अंदर यही वाली सिचुएशन क्रिएट होती है। तो हम इसके सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले वही हमारे पास कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा, तो इसको अल्फा की पावर में लिख देते हैं यहाँ पे। सबसे पहले तो सेम सेम सिचुएशन करनी है आपको क्रिएट, ठीक है, R minus two equal to zero, वही वाली चीज़ यहाँ पे टू पुट करेंगे पूरी इक्वेशन में, तो अल्फा स्क्वायर ये माइनस का फाइव ऑफ अल्फा हो गया, यहाँ पे सिक्स हो गया, इक्वल टू जीरो हो गया। यहाँ से इसकी वैल्यू निकालते हैं तो ये हो गया माइनस का टू अल्फा माइनस का थ्री अल्फा प्लस में six is equal to zero. यहाँ से अल्फा कॉमन लिया तो alpha minus two, similarly minus three common लिया तो alpha minus two is equal to zero. तो यहाँ से आपके पास निकल के आता है अल्फा माइनस टू और alpha minus three is equal to zero. तो यहाँ से आपके पास अल्फा वन तो टू आ गया और अल्फा टू है वो थ्री आ गया। तो आपके पास कॉम्प्लीमेंट्री सॉल्यूशन है वो निकल के क्या आता है, दोनों रूट डिफरेंट है, तो सी वन अल्फा की पावर are, तो अल्फा यहाँ पे क्या है टू, तो टू की power R plus C two अल्फ़ा टू की पावर are आ गया, तो ये हो गई आपकी इक्वेशन नंबर टू, इसको इक्वेशन नंबर वन दे देते हैं। तो कॉम्प्लीमेंट्री Solution निकल गया। अब पर्टिकुलर Solution की बात करते हैं, पर्टिकुलर Solution ए आर के इक्वल लिखते हैं। थर्ड वाले केस में मैंने क्या बोला था, वो होगा के इंटू जो कांस्टेंट वाला पद दे रखा वो इंटू are की पावर एन। अब यहाँ पे एन है, एन वही वाली चीज़ है कि यहाँ पे जो ए है, ए यहाँ पे हमारे पास क्या है, फोर है, ठीक है। ये हमारे पास क्या रूट में आ रहा है क्या, पहले तो ये चेक कर लो, तो रूट में नहीं आ रहा है। यदि आता तो हम क्वांटिटी चेक करते कि कितनी बार आया है, तो यहाँ पे आ ही नहीं रहा है, तो एन की वैल्यू क्या हो गई, जीरो हो गई डायरेक्ट। तो यहाँ से हमारे पास ए आर की वैल्यू क्या निकल के आ गई, के इंटू फोर की पावर are, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर हम थर्ड दे देते हैं यहाँ पे। अब नेक्स्ट हम यहाँ पे क्या करेंगे, वही वाली चीज़ हमें Solution निकालना है, तो Solution निकालने के लिए ये वाली चीज़ इसमें पुट करेंगे। तो हमारे पास ए आर है तो ए आर माइनस वन और ए आर माइनस टू बनाएंगे। तो यहाँ पे आर को आर माइनस वन से रिप्लेस किया तो ये हो गया फोर की पावर आर माइनस वन, और आर माइनस टू से रिप्लेस किया तो के इंटू फोर की पावर आर माइनस टू, ये इक्वेशन फोर हो गया, ये इक्वेशन फाइव हो गई। थर्ड फोर और फिफ्थ को इक्वेशन वन में पुट कर देते हैं। तो पुट करते हैं तो Solution हमारे पास क्या आएगा, ए आर की वैल्यू तो है मेरे पास के इंटू फोर की पावर आर माइनस का फाइव इंटू के इंटू फोर की पावर आर माइनस वन, ठीक है, और plus six into K into four की power R minus two is equal to क्या है, फोर की पावर आर, ठीक है। नेक्स्ट स्थिति के अंदर हम क्या करेंगे, हमें तो इससे कंपेयर करना है, तो हम क्या करें, के और फोर की पावर आर पूरे में से कॉमन आ रही है, तो यहाँ पे तो एक बच गया, यहाँ पे माइनस का पाँच बट्टे चार बच गया, क्योंकि माइनस वन है ना पावर में चार की, और प्लस में यहाँ पे छः बट्टे यहाँ पे चार की पावर दो बच गया, तो चार की पावर दो सोलह होता है, और is equal to क्या बचा, फोर की पावर आर. सोल्व कर दो यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो के इंटू फोर की पावर आर, इसको किया तो सोलह लघुत्तम आया, तो ये आ गया सोलह माइनस चार, ये बीस हो गया, ये छः हो गया, तो ये आ गया चार की पावर आर. तो फाइनली ये निकल के आया आपके पास में दो बट्टे सोलह, मतलब कि एक बट्टे आठ आ गया, ठीक है, और क्या आ गया इंटू फोर की पावर आर आ गया, फोर की पावर आर आ गया, दोनों तरफ कंपेयर किया है, यहाँ पे कंपेरिजन करना है हमें, फोर की पावर आर, फोर की पावर आर का कंपेयर, तो यहाँ से इसका गुणांक तो है के बट्टे आठ और इसका गुणांक क्या है एक, तो यहाँ से के की वैल्यू हमारे पास क्या निकल के आ गई आठ। के की वैल्यू आठ हमारे पास निकल के आ गई, वो इक्वेशन नंबर थर्ड में हम पुट करते हैं। सारी की सारी सिचुएशन सेम ही है जैसे प्रीवियस के एग्जांपल में हम करते आ रहे थे, इसलिए A R is equal to हमारे पास क्या निकल गया एट इंटू फोर की पावर आर. तो हेंस टोटल Solution क्या होगा, टोटल Solution संपूर्ण हल वो क्या होगा हमारे पास में, इन दोनों का योग, तो वो होगा हमारे पास में A R is equal to C one two की power R plus C two three की power R plus eight into four की पावर आर. ये आपके पास टोटल Solution है वो निकल के आता है। सो होपफुली आपको पास है वो पर्टिकुलर Solution से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा तो वो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए सी यू।